hlo everyone, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज इस video में हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं board exam के स्टूडेंट्स के बारे में। तो अगर आप भी board exam देने वाले हैं तो आप भी काफ़ी टेंशन में होंगे कि exam में आपके कितने क्वेश्चंस आएंगे, exam में आप अच्छे से लिख पाएंगे या नहीं। एंड काफ़ी स्टूडेंट्स होते हैं जिनकी ये समस्या होती है कि उनके exam में क्वेश्चन छूट जाता है, वो स्लो लिखते हैं, इस वजह से उनका time management नहीं हो पाता एंड वो exam में एक आधा answer उनका छूट जाता है। तो आज हम इसी टॉपिक पर डिस्कस करेंगे। आज हम जानेंगे कि board exam में आपको किन बातों का ध्यान रखना है, कैसे आपको अपने time को मैनेज करना है, time management कैसे करना है, कैसे यूटिलाइज़ करना है time को अच्छे से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि जब आप board exam के लिए अपने एग्जामिनेशन सेंटर में एंट्री करेंगे तो उससे पहले आपको क्या करना होगा। तो exam हॉल में जब आप एंट्री करते हैं तो आपको अपने क्लासरूम में भेजा जाता है जिस भी रूम में आपका exam होगा। तो उस टाइम पर exam तुरंत स्टार्ट नहीं होता, कुछ ब्रेक दिया जाता है। तो उस टाइम पर आप पानी पीने के लिए जा सकते हैं बाहर या फिर वॉशरूम वगैरह में जा सकते हैं। तो जो भी आपको पानी पीना है या कोई भी काम है तो वो आप exam से पहले ही कर ले तो ज़्यादा बेटर रहेगा। जैसे कुछ स्टूडेंट्स होते हैं exam से पहले वो पानी पीने के लिए नहीं जाते एंड exam के टाइम पर उनको प्यास लगती है, ठीक है। तो आपको ये ट्राई करना है कि आप exam से पहले ही ये ज़रूरी काम अपना निपटा लें, ठीक है, ताकि exam के दौरान आपको जो तीन घंटे मिलते हैं उस दौरान आपको वॉशरूम जाने की या पानी पीने जाने की ज़रूरत ना हो, ठीक है। इसके अलावा आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि जब आप exam हॉल में जाएं या फिर जब आप अपने घर से निकले exam के लिए तो आपको सब कुछ चेक करके जाना है कि आपने एडमिट कार्ड ले लिया है या नहीं, पेन वगैरह सारा जो स्टेशनरी का मटेरियल है वो भी आपके पास होना चाहिए, ठीक है। ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसके अलावा जब आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा तो उस पर आपको इंस्ट्रक्शंस पढ़ने होंगे कि क्या-क्या इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट होता है ये। तो आपको जैसे ही क्वेश्चन पेपर मिलता है सबसे पहले आपको इंस्ट्रक्शंस देखने हैं, ठीक है, क्योंकि जो इंस्ट्रक्शंस होते हैं उसी में time management का बेस्ट तरीका छुपा होता है, ठीक है। जैसे जब आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा तो उसमें आप इंस्ट्रक्शंस पढ़ेंगे तो उसमें आपको ये पता चल जाएगा कि इस क्वेश्चन पेपर में कितने क्वेश्चंस हैं टोटल, ठीक है। तो आपको ये पता चल जाएगा टोटल कितने क्वेश्चंस हैं। उसके बाद उसमें ये भी लिखा होता है कि कितने क्वेश्चंस कितने मार्क्स के हैं, ठीक है।
जैसे question one to ten five marks का है या फिर थ्री मार्क्स का है तो ये आपको पहले ही पता चल जाएगा जब आप इंस्ट्रक्शंस पढ़ेंगे। तो इसलिए बेस्ट रहता है कि क्वेश्चन पेपर मिलते ही आप सबसे पहले इंस्ट्रक्शंस पढ़ें, ताकि आपको पता चल जाए कि कौन से क्वेश्चंस ज़्यादा मार्क्स के हैं, कौन से क्वेश्चंस कम मार्क्स के हैं एंड कौन से क्वेश्चन के आंसर में कितनी वर्ड लिमिट है। ठीक है, ये सब कुछ आपको इंस्ट्रक्शन से पता चल जाएगा, तो आप अच्छे से अपना exam कर पाएंगे। जिन क्वेश्चंस के आंसर्स में वर्ड लिमिट कम हो उनमें आप कम शब्दों को लिखिएगा, ठीक है, ताकि आपका समय व्यर्थ ना जाए। इसके अलावा जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपको हर सवाल के मार्क्स चेक करने हैं कि कौन सा क्वेश्चन कितने मार्क्स का है, ठीक है। जो क्वेश्चन ज़्यादा मार्क्स के हैं उसमें आपको ज़्यादा लिखना होगा, जो क्वेश्चन दो तीन मार्क्स के हैं उसमें आप अगर कम भी लिखेंगे तो भी आपका इनफ रहेगा वो, ठीक है। एक गलती जो बच्चे करते हैं वो क्या करते हैं, जो ज़्यादा मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं वो लास्ट में करते हैं एंड कम मार्क्स के जो आंसर्स है, जो कम मार्क्स के क्वेश्चन है उसमें वो बहुत ज़्यादा लिख देते हैं, जिसकी वजह से लास्ट में ज़्यादा मार्क्स के आंसर्स करने का उनके पास टाइम नहीं बचता। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं कि पहले जो ज़्यादा मार्क्स के क्वेश्चंस हैं उनको आप पहले कर लें। इससे क्या होगा, इससे ये फ़ायदा होगा कि आप जो ज़्यादा मार्क्स के क्वेश्चन हैं उनको पहले ही कर चुके होंगे, तो लास्ट टाइम पर जब आपका exam ख़त्म होने वाला होगा तो आपको ज़्यादा स्ट्रेस नहीं होगा कि आपके बहुत सारे क्वेश्चंस बचे हैं, ठीक है। क्योंकि जो कम मार्क्स के क्वेश्चन है अगर आप उनमें कम भी लिख देंगे तो भी ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन ज़्यादा मार्क्स के क्वेश्चन में अगर आप कम लिखते हैं तो इससे काफ़ी ज़्यादा फ़र्क पड़ता है, ठीक है। तो आप ये भी कर सकते हैं। इसके अलावा exam पैटर्न के हिसाब से आप टाइम डिवाइड करने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। एक घंटे का समय ज़्यादा लिखने वाले सवालों को दे एंड एक घंटे का समय आपको उन सवालों के लिए देना है जिसमें वर्ड लिमिट कम हो। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया अभी, आपको एक घंटा उन क्वेश्चंस के लिए रिज़र्व करना होगा जिसमें आपको ज़्यादा लिखना है, ठीक है। मतलब कि जो ज़्यादा मार्क्स के क्वेश्चन है उनके लिए आपको एक डेढ़ घंटा पहले रिज़र्व करके चलना है, ठीक है। एंड तीस से पैंतालीस मिनट या फिर एक घंटे का समय आपको उन क्वेश्चंस को देना है जिसमें कम लिखना हो, जो तीन चार नंबर के क्वेश्चंस हो उनमें, ठीक है। एंड आधे घंटे का समय आपको उन क्वेश्चंस में देना है जिसमें बहुत कम लिखना है, जैसे एक दो शब्द, ठीक है। एंड लास्ट की जो पंद्रह मिनट्स होती है उसमें आपको आंसर शीट को रिवाइज ज़रूर करना चाहिए ताकि आपको पता चल जाए कि कहाँ पर आपने मिस्टेक की है एंड आप उस मिस्टेक को ठीक कर सके, ठीक है। तो आपको रिवीजन का टाइम ज़रूर निकालना है, ठीक है। तो ये कुछ tips थे exam सेंटर में अपना टाइम मैनेज करने के, ठीक है। अगर आप इन tips को फॉलो करते हैं तो आपका exam कभी भी नहीं छूटेगा एंड आप अच्छे से अपना exam कर पाएंगे। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.